हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे कंजक्शन की। कंजक्शन में करेक्ट पेयर ऑफ कंजक्शन। तो आज का आपका रहेगा इंपॉर्टेंट Hardly, Barely, Scarcely, जिससे आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं। तो यदि आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कंजक्शन का हिंदी होता है सहसंयोजक, आपने जरूर पढ़ा होगा। और connecting words are called conjunction, आपको मालूम भी है कंजक्शन की परिभाषा क्या होती है। कंजक्शन जो दो शब्दों, वाक्यों और उपवाक्यों को जोड़ने का काम करता है। Connecting words are called conjunction. तो आज हम लोग जो बात करेंगे वो आपका Hardly है। Hardly के साथ करेक्ट पेयर ऑफ कंजक्शन क्या होता है, When और Before. Barely के साथ भी आपका When और Before, और Scarcely के साथ भी When और Before. ये आप पहले याद कर लीजिए। और इन तीनों में कोई डिफरेंस नहीं है, आप कोई भी यूज कर सकते हैं। तो Hardly, Barely और Scarcely का हिंदी क्या होता है, मुश्किल से, कठिनाई से। और Hardly के साथ क्या पेयर आपका है, When या Before. Barely के साथ When और Before, और Scarcely के साथ When और Before. तो चलिए ये तो आप समझ गए कंजक्शन क्या होता है, ये भी समझ गए। Correct pair of conjunction hardly, barely और Scarcely का ये भी समझ गए। अब बात करते हैं स्ट्रक्चर की और ट्रांसलेशन की। तो चलिए देखिए, स्ट्रक्चर आपका हो जाएगा Hardly, या आप Barely या Scarcely तीनों में से कोई भी ले सकते हैं। उसके बाद had plus subject plus V three plus when या Before, दोनों में से कोई भी एक आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद subject plus verb to. Structure को बढ़िया से समझते हैं। Hardly plus had plus subject plus V three plus when या before plus subject plus verb two. तो ये आपका स्ट्रक्चर हो गया। एक और तरीका है बनाने का, subject plus had plus hardly plus V three plus when before plus subject plus V two. आप इस तरीका से भी बना सकते हैं, नहीं तो पहले वाला मेथड से भी आप बना सकते हैं, जो स्ट्रक्चर अभी मैंने आपको बताया, hardly plus had plus subject plus V three plus when या before plus subject plus V two. अब ट्रांसलेशन बनाते हैं। देखिए पहला आपका है कि मुश्किल से वह स्टेशन पहुंचा ही था कि रेलगाड़ी आ गई। बढ़िया से समझने का प्रयास कीजिएगा। मुश्किल से वह स्टेशन पहुंचा ही था कि रेलगाड़ी आ गई। तो कैसे बनाएंगे स्ट्रक्चर, देखिए फिर से एक बार। Hardly plus had plus subject plus V three, when या Before ले लीजिएगा, उसके बाद सब्जेक्ट प्लस we to. तो चलिए बनाते हैं। देखिए Hardly सही है आपका, हैड ही पहुंचना का रीच, तो भी थ्री हो जाएगा रीच्ड द स्टेशन. अब क्या था भाई, वेन या Before में से एक लेना है, तो चलिए वेन को ही ले लेते हैं। The train arrived, V two आपका हो गया। तो कैसे बना, मुश्किल से वह स्टेशन पहुंचा ही था कि रेलगाड़ी आ गई। Hardly had he reached the station when the train arrived. दूसरा आपका है कि मुश्किल से वह स्कूल पहुंचा ही था कि वर्षा होने लगी। मुश्किल से वह स्कूल पहुंचा ही था कि वर्षा होने लगी। Hardly had he reached the school when it began to rain. देखिए होने लगी, बिगिन का भी टू है बिगैन, तो मुश्किल से वह स्कूल पहुंचा ही था कि वर्षा होने लगी। Hardly had he reached the school when it began to rain. एक और एग्जाम्पल्स को देखते हैं, चूंकि आपका बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए। मैंने मुश्किल से सोचा ही था कि तुमने बोलना शुरू किया। Hardly had I thought when you began to speak. मैंने मुश्किल से सोचा ही था कि तुमने बोलना शुरू किया। Hardly had I thought when you began to speak. तो ये आपका हो गया कंजक्शन में Hardly के साथ पेयर क्या होता है, वेन और Before. Barely के साथ क्या हो जाएगा, वेन और Before. Scarcely के साथ वेन और Before. आप तीनों में से कोई भी यूज कर सकते हैं, कोई अंतर नहीं है, ज्यादातर लोग यूज करते हैं Hardly का। स्ट्रक्चर आप समझ गए, hardly plus had plus subject plus V three. ये स्ट्रक्चर पे जरा विशेष ध्यान दीजिएगा। Hardly plus had plus subject plus V three plus when और Before में से कोई एक ले लीजिएगा, plus subject plus verb two. तो ये आपका हो गया कंजक्शन में Hardly, Barely, Scarcely. आपने तीन एग्जाम्पल्स को समझ लिया। अब एक ट्रांसलेशन बोलते हैं जिसका आप जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। मुश्किल से वह घर पहुंचा ही था, मुश्किल से वह घर पहुंचा ही था कि पिताजी आ गए। मुश्किल से वह घर पहुंचा ही था कि पिताजी आ गए। इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तो ये आपका यूज़ है Hardly, Barely और Scarcely का। इसे आप एक कॉपी में अच्छी तरह से नोट कर लीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि और भी इम्पोर्टेंट वीडियो मैं अपलोड आपके लिए करूँगा। ओके, धन्यवाद।